हेलो बच्चों, हम न्यूक्लियर केमिस्ट्री के बारे में पिछले दिनों बात कर रहे थे और उसी यूनिट को आगे बढ़ाते हुए अब हम RADIO CHEMISTRY के बारे में बात करेंगे। केमिस्ट्री की एक और सब ब्रांच RADIO CHEMISTRY. आपने रेडियो विकिरण इसके विषय में पढ़ा होगा, सुना होगा, तो वही चीज़ है RADIO CHEMISTRY. RADIO CHEMISTRY के विषय में जब हम बात कर रहे थे तो हमारे दिमाग में अचानक से एक ही बात आती है, मैडम मैरी क्यूरी और पियरी क्यूरी। तो इन दोनों का जो काम था, mister Pierre Curie and madam Marie Curie का, ये इस बात की ओर इंगित करता था कि इन्होंने कुछ जो पर्टिकुलर एलिमेंट्स हैं जैसे कि यूरेनियम, रेडियम इत्यादि, इनकी न्यूक्लियाई के बारे में स्टडी करके और ये ज्ञात किया कि ये एक बहुत ही स्पॉन्टेनियस डिसइंटीग्रेशन के अंदर, मतलब इनके अंदर बहुत स्पॉन्टेनियस डिसइंटीग्रेशन होता है और ये दूसरे तत्वों का नाभिक बनाते हैं या न्यूक्लियाई बनाते हैं। और ये जो स्पॉन्टेनियस डीकम्पोजिशन होता है किसी भी एटॉमिक न्यूक्लियाई का, किसी भी परमाणु, परमाणु नाभिक का, तो ये कहलाता है रेडियो एक्टिव चेंज। मतलब इनके अंदर एक रेडियो एक्टिव चेंज आया है, क्योंकि हमेशा इस चेंज के बाद क्या होता है कि रेडिएशंस जो हैं उनका एमिशन होता है, उनका उत्सर्जन होता है। और ये जो रेडिएशंस हैं जो रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस के थ्रू एमिट होते हैं, उत्सर्जित होते हैं, इनको एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड के थ्रू जब हमने पास किया तो देखा कि तीन तरह के पार्टिकल्स हमें प्राप्त होते हैं। तो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड लगाया और उसके अंदर से जब इन रेडिएशंस को हमने पास किया तो हमें तीन प्रकार के डिफरेंट पार्टिकल्स प्राप्त हुए। अब देखिए यहाँ पर, अ, इलेक्ट्रिक फील्ड लगाया हुआ है, ऊपर एक फोटोग्राफिक प्लेट रखी हुई है, नीचे हमने एक रेडियम का सॉल्ट, डायग्राम में देखिए नीचे रेडियम सॉल्ट हमने रखा है और इसके थ्रू जब हमने रेडिएशंस को पास किया या इनका डिफ्लेक्शन हुआ स्ट्रॉन्ग फील्ड में, तो हम देखते हैं कि कुछ रेडिएशंस जो कि स्ट्रॉन्ग फील्ड की तरफ और नेगेटिव प्लेट की तरफ डाइवर्टेड हो रहे हैं, ये पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स हैं और इन्हें हम क्या कहेंगे, मतलब नेगेटिव की तरफ कौन डिफ्लेक्ट होगा, पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल, तो इन्हें हम कहेंगे अल्फा पार्टिकल्स। दूसरा, जो रेडिएशंस पॉजिटिव प्लेट पार्ट की तरफ, पॉजिटिव साइड की तरफ डिफ्लेक्ट होंगे और वो नेगेटिव होंगे, उन्हें हम कहेंगे बीटा पार्टिकल्स। और जो तीसरी तरह की जो रेडिएशंस हैं, थर्ड टाइप ऑफ जो रेडिएशंस है, ये डिफ्लेक्टेड नहीं होती हैं। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड या मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई कर दो तो भी डिफ्लेक्टेड नहीं होती हैं, तो ये न्यूट्रल होती हैं। और ये देखिए हमने सीधा इस डायग्राम में दिखाया हुआ है कि सीधा जो जा रहा है वो है न्यूट्रल वाली और उन्हें हम कहते हैं गामा रेज। तो ये रेडियो एक्टिव रेडिएशंस का मैग्नेटिक या इलेक्ट्रिक फील्ड में डिफ्लेक्शन है, जिसे इस डायग्राम से हमने शो किया है। अब जो रेडियम की हम बात कर रहे थे, तो रेडियम ने क्या करा, तीन तरह के डिफरेंट रेडिएशंस एमिट किए, लेकिन कुछ और हमने जब दूसरे न्यूक्लियाई पर इसको अप्लाई किया तो दो एडिशनल टाइप ऑफ रेडिएशंस भी हमें प्राप्त हुए, पॉजिट्रॉन्स और न्यूट्रॉन्स। तो अब इन रेडियो एक्टिव रेडिएशंस की प्रकृति और इनके गुण के विषय में अब हम विस्तार से चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम लेते हैं अल्फा पार्टिकल्स। इनका जो मास है, द्रव्यमान है, वो फोर ए एम यू है। चार्ज जो है इनका प्लस टू है और इन्हें हम हीलियम न्यूक्लियाई भी कह सकते हैं और इसे हम फोर एच ई टू से भी डिनोट करते हैं या हम इसे अल्फा से भी डिनोट कर सकते हैं। इनकी जो वेलोसिटी, इनका जो वेग है वो लगभग तीस हज़ार किलोमीटर प्रति घंटा है। इनका मोमेंटम, संवेग अधिक होता है, पर जो इनकी पेनिट्रेटिंग पावर है वो क्षमता इनकी कम होती है। ये एक पेपर की शीट या एल्यूमिनियम फॉइल जो बहुत कम मिलीमीटर का हो उसके द्वारा भी हम इनको रोक सकते हैं। अब ये देखिए स्पॉन्टेनियस डिसइंटीग्रेशन हुआ है रेडियम न्यूक्लियस का, तो रेडियम कन्वर्ट हो गया है। आप देखिए 88 से 86 हो गया इधर और उधर 4 ए एम यू का जो अंतर आया है 226 से 222 हो गया, रेडॉन में कन्वर्ट हो गया और साथ में अल्फा पार्टिकल्स रिलीज हुए हैं। तो जो एक लॉस ऑफ अल्फा पार्टिकल है वो दो प्रोटॉन तथा दो न्यूट्रॉन का बना हुआ है और जो एटॉमिक नंबर है उसको 88 से 86 डिक्रीज कर रहा है और जो मास नंबर है उसको 226 से 222 कर रहा है, यानी कि जो रेडियम है वो रे-, रेडॉन में कन्वर्ट हो गया है। तो loss of two protons from the nucleus is followed by loss of two electrons from the electron shells of the atom. दो प्रोटॉन और दो इलेक्ट्रॉन का लॉस हुआ है। तो रेडियम एमिशन, अ, करता है अल्फा पार्टिकल का और उसके पश्चात वो रेडॉन में कन्वर्ट हो जाता है। दूसरे हैं बीटा पार्टिकल्स। ये इनकी जो एनर्जी है वो, अ, हाई होती है, या हम इसको ऐसे कह सकते हैं कि they are actually high energy electrons और इनको हम बीटा से डिनोट करते हैं। इनकी जो वेलोसिटी, इनका जो वेग है वो अल्फा पार्टिकल से 9 गुना अधिक होता है और ये अल्फा पार्टिकल्स की तुलना में किसी भी पेपर शीट या 1 मिलीमीटर तक के एल्यूमिनियम फॉइल शीट को पेनिट्रेट कर सकते हैं आसानी से।
अब जब बीटा पार्टिकल किसी भी नाभिक से मुक्त होता है या इजेक्टेड it comes out, तो न्यूट्रॉन जो है वो डीकम्पोज होकर के प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन देता है। देखिए यहाँ पे इक्वेशन में न्यूट्रॉन डीकम्पोज होकर के एक प्रोटॉन और एक इलेक्ट्रॉन दे रहा है। प्रोटॉन जो है वो उसी न्यूक्लियस में रहता है और इलेक्ट्रॉन जो है वो हाई स्पीड से बाहर इजेक्ट कर दिया जाता है। तो इस प्रकार नाभिक में जो है वो पॉजिटिव चार्ज बढ़ जाता है। और क्योंकि इलेक्ट्रॉन का मास कम है तो जो मास नंबर है वो उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, उसमें कोई बढ़त नहीं होती है। इस प्रकार जब हम इस ट्रांसफॉर्मेशन को हमने थोरियम के आइसोटोप पे पढ़ा तो थोरियम जो प्रोटोएक्टिनियम में कन्वर्ट हुआ इलेक्ट्रॉन के एमिशन के पश्चात या बीटा पार्टिकल्स के एमिशन के पश्चात, तो जो मास नंबर है दोनों न्यूक्लाइड्स का वो सेम रहा। इस इक्वेशन में देखिए थोरियम का 230 और प्रोएक्टिनियम का भी 230 मास नंबर रहा। तो thorium has got converted into proactinium, protoactinium after emission of beta particle. Next है, नेक्स्ट गामा पार्ट, गामा रेडिएशन से gamma particles. Gamma radiations basically alpha particles, beta particles and gamma radiations. इनकी जो ऊर्जा है बहुत अधिक होती है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस होते हैं ये और इनकी ऊर्जा बहुत अधिक होती है। इनमें ना तो पॉजिटिव चार्ज होता है, ना ही नेगेटिव चार्ज होता है, ना इनका कोई मास होता है, द्रव्यमान होता है। ये एक्स रे जैसी होती हैं और इनकी जो पेनिट्रेटिंग पावर है वो बहुत अधिक होती है। इनमें से मतलब जब भी अल्फा पार्टिकल्स या बीटा पार्टिकल्स का एमिशन होता है तो साथ में गामा रेडिएशंस भी एमिट हो सकते हैं। उदाहरण के लिए हम ले लें कि रेडियम जो है वो डिसइंटीग्रेट होता है अल्फा एमिशन से, तो रेडॉन का जब वो होता है तो साथ में रेडॉन का जब कन्वर्जन होता है डिसइंटीग्रेशन में के बाद कन्वर्ट होता है तो वो गामा रेज भी एमिट करता है, उत्सर्जित करता है। नेक्स्ट है पॉजिट्रॉन्स। ये पॉजिटिवली चार्ज होते हैं। इनको हम ये देखिए इलेक्ट्रॉन नीचे प्लस वन चार्ज के साथ हम दर्शा सकते हैं और ये बहुत अत्यधिक क्रियाशील होते हैं, they are highly reactive. फिर है न्यूट्रॉन्स। ये न्यूक्लियर फिजन के दौरान न्यूट्रॉन्स एमिट होते हैं। इनकी पेनिट्रेशन पावर जो है वो गामा रेज के बराबर होती है। तो आज हमने alpha particles, beta particles, gamma radiations, positrons और न्यूट्रॉन्स के कुछ गुणों के विषय में हमने, प्रॉपर्टीज़ के विषय में हमने यहाँ पर चर्चा की। Thank you so much.